क्या आपको पता है आज किसका जन्मदिन है? आज देश की पहली महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले का जन्मदिन है। सावित्रीबाई फुले का जन्म 3 जनवरी 1831 को हुआ था। उन्होंने अपना पूरा जीवन एक मिशन की तरह जिया, जिसका उद्देश्य था विधवा विवाह करवाना, छुआछूत मिटाना, दलित महिलाओं को शिक्षित बनाना। वह एक कवयित्री भी। आज से एक साल पहले 3 जनवरी 1848 में पुणे में उन्होंने अपने पति के साथ विभिन्न जातियों की नौ छात्राओं के साथ एक विद्यालय की स्थापना की। उस समय लड़कियों का शिक्षा लेना पाप माना जाता था, तो सोचिए कि किस तरह से उन्होंने उस टाइम में स्कूल चलाया होगा। कहा जाता है कि जब वो स्कूल जाती थी तो लोग उनके ऊपर गंदगी, गोबर और कुछ भी फेंकते थे, लेकिन वो इन चीज़ों से नहीं डरी। अपने साथ जो है वो एक थैले में एक साड़ी रखती थी। जब वो स्कूल पहुँचती थी तो वो साड़ी को चेंज कर लेती थी और दोबारा से लड़कियों को पढ़ाना शुरू कर देती थी। ये भी कहा जाता है कि जब वो स्कूल के गेट पर खड़ी होती थी तो स्कूल में छात्राओं का वेलकम करती थी स्कूल आने के लिए। उस समय लड़कियों की शिक्षा पर सामाजिक पाबंदी थी, लड़कियों को स्कूल जाना मना था। तो सोचिए कि उस टाइम उन्होंने कैसे एक लड़कियों का स्कूल चलाया होगा और किस तरीके से उन्होंने इस चीज़ के लिए संघर्ष किया होगा। लेकिन फिर भी उन्होंने अद्भुत साहस का परिचय दिया। ना वो सिर्फ खुद पढ़ी बल्कि दूसरी लड़कियों को भी पढ़ने के लिए प्रेरित किया और उन्हें पढ़ाया। अगर आज उन्होंने ये परंपरा शुरू ना की होती तो शायद मैं भी एक टीचर ना होती। हम कितनी जल्दी महान लोगों के महान योगदान को भूल जाते हैं, जो कहीं इतिहास के पन्नों में खो जाते हैं। लड़कियों की शिक्षा के लिए लड़ी लड़ाई, पहली महिला शिक्षिका बनकर आई, राह उनके लिए आसान बनाई, उन्हें शिक्षा का महत्व बताया, ताकि पलट हो उनकी काया। आज आपका है जन्मदिन, करते हैं आपको शत शत नमन।